हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, अब हम एनालिसिस करेंगे nifty 50 के बारे में और यहाँ पे आप देखेंगे फाइव मिनट का टाइम फ्रेम लगा हुआ है, इसका मतलब हम कुछ लॉजिक एक्सप्लेन करने वाले हैं। ध्यान से देखो, थर्टीन के जो डे लो है, मार्केट ने आज पहले वहीं पे ही सपोर्ट लेके बाउंस किया, तो यानी कि आपको स्कैल्पिंग करने का बहुत ही बेहतरीन मौका मिला दोनों तरफ से। पहला मौका मिला जब मार्केट डे क्लोजिंग से नीचे चलना शुरू हुआ तो डे लो तक आपको के पास स्कैल्पिंग का मौका था। दूसरा, जब मार्केट यहां पे सपोर्ट लेके बाउंस कर गया तो आपके लिए डे क्लोजिंग तक सीधे सीधे स्कैल्पिंग करने का मौका था। हालांकि अगर आपने किसी दूसरे को नहीं पकड़ा तो कोई बात नहीं, मार्केट ने आपको तीसरा मौका दिया एंट्री का। यहां पे देखो इसका ब्रेकडाउन मिला। ये किस किस चीज का आपको ब्रेकडाउन मिला है? ये दो चीजों का आपको ब्रेकडाउन मिला है। पहला, Previous Day Low का आपको ब्रेकडाउन मिला है। थर्टीन का प्रीवियस डे कहां पे है? ये रहा, ठीक है, इसका ब्रेकडाउन मिला है। दूसरा, आपको ट्रेडिंग डे लो का भी ब्रेकडाउन मिला है, क्योंकि मार्केट ने अपना trading day low previous day low पे ही बना दिया था। मैं फिर से समझा रहा हूं, मैं इन सारी चीजों को रिमूव करता हूं। ये देखो, ये क्या हो गया हमारा, ये होगा Previous Day Low, ये हमारा क्या बन चुका, ये बन चुका ट्रेडिंग डे लो, जब मार्केट यहां पे सपोर्ट लेके बाउंस कर गया। अगर आप इसे आगे एक्सटेंड करेंगे तो इस वाली कैंडल ने ब्रेकडाउन दिया। किस किस का ब्रेकडाउन दिया? Previous Day Low का ब्रेकडाउन दिया, ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन दिया, और सीधे सीधे आपको बेहतरीन मार्केट ने सेलिंग अपॉर्चुनिटी यहां पे दी। आपका टारगेट भी इजीली अचीव हो गया। आइए अब हम कल की स्ट्रेटेजी का डिस्कशन करते हैं। यहां पे जो हम ध्यान से समझेंगे, आपको कल को क्या बताया गया था कि अगर मार्केट थर्टीन का डे लो का ब्रेकडाउन देके चलता है तो जो नीचे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो सेवनटीन थाउजेंड का level as a support important act करेगा। और ध्यान से देखो, मार्केट ने इसी जोन पे सेवनटीन थाउजेंड पे ही सपोर्ट लेके आपको एक रिवर्सल दिया है। तो यहां से कुछ कंफ्यूजन क्रिएट नहीं होना है, क्योंकि कुछ लोग क्या ये सोचने लगे कि मार्केट सेवनटीन थाउजेंड पे सपोर्ट ले चुका तो बाइंग पोजीशन बना लेते हैं। बिल्कुल भी नहीं, हम सीधा सीधा प्राइस एक्शन पे फोकस करेंगे, क्योंकि फिर से हमारे लिए सेवनटीन थाउजेंड लाइमलाइट में आ जाएगा कि सेवनटीन थाउजेंड पे मार्केट किस तरीके से रिएक्ट करेगा। पहली जो भी सिचुएशन रहेगी मैं आपको आगे एक्सप्लेन करूंगा। चलो मैं आपको सीधा वहीं पे लेके चलता हूं। पहले समझते हैं हम नो ट्रेडिंग जोन क्या होने वाला है। यहाँ पे दो रेड लाइन दिखाई दे रही है आपको। ऊपर लेवल लाइन की बात करेंगे सेवनटीन थाउजेंड वन हंड्रेड ट्वेंटी five है, नीचे लेवल लाइन की बात करेंगे sixteen thousand nine hundred eighty seven है। ये सिचुएशन आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। यहाँ पे आप साफ साफ देखेंगे जो ये सिक्सटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड एट्टी seven है, ये सेवनटीन थाउजेंड के काफी नजदीक है।
और मार्केट सपोर्ट लेके गया है, तो आप इसे मान के चलेंगे कि 17,000 पे ही सपोर्ट लेके गया है, तो फिर यहाँ पे इसका रोल क्या होने वाला है, 16,987। ये हमारे लिए क्या बन चुका है, प्रीवियस डे लो। अगर इसका ब्रेकडाउन आया तो ये हमारी ट्रेड लेने में और एंट्री लेने में काफी मदद करने वाला है। सिचुएशन क्लियर होगी। जल्दी से पहला डिस्कशन करते हैं। अगर फ्लैट ओपन होके पॉजिटिव मोमेंटम आया, उस सिचुएशन पे जो हमारे लिए पहला टारगेट बनेगा, अगर आप स्कैल्पिंग करना चाहते हैं तो डे क्लोजिंग से जैसे ही ऊपर जाएगा तो 17,125 तक आप स्कैल्पिंग कर सकते हैं। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है तो सीधे सीधे 17,200 आपके लिए अगला टारगेट हो सकता है। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिलता है तो 14 का जो डे हाई है ये आपका टारगेट रहेगा। सिचुएशन क्लियर होगी। अगर फ्लैट ओपन होकर नेगेटिव मोमेंटम आया, उस सिचुएशन पे भी हम स्कैल्पिंग कर सकते हैं। अगर डे क्लोज से नीचे चलना शुरू हो गया मार्केट तो वहाँ पे हम क्या देखेंगे, डे लो तक हम स्कैल्पिंग कर सकते हैं। अब यहाँ पे चीजें समझो, डे लो पे क्या आएगा अगर फ्लैट ओपन होकर नेगेटिव मोमेंटम आया, एक तो आ गया 17,000 का लेवल, दूसरा आ गया 16,987 का। ये तो हमें पता है इंपॉर्टेंट लेवल है। ये क्या है हमारा प्रीवियस डे लो बन चुका है। अगर मार्केट 17,000 का सीधे ब्रेकडाउन दे रहा है तो हमारे लिए कंडीशन रहेगी कि मार्केट इसका भी ब्रेकडाउन दे 16,987 का। ज्यादा बेहतर क्या रहेगा कि मार्केट आ जाए 17,000 पे और इस जोन के बीच में और यहाँ पे कुछ टाइम स्पेंड करके फिर मोमेंटम दिखा दे, तो हमारे लिए वो एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी होगी। समझ में आया? अगर मार्केट सीधे भी ब्रेकडाउन दे रहा है और एक हल्का सा रिटेस्ट कर दे और 17,000 को रिटेस्ट कर दे फिर मोमेंटम दिखा दे, वो भी आपके लिए एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी रहेगी। समझ में आया? मैंने दो बातें जो समझाई नेगेटिव मोमेंटम में क्लियर होगी ना, क्योंकि 17,000 को आप हल्के में मत लेना, या तो मार्केट को एक गैप डाउन ओपनिंग देनी पड़ेगी और इसका ब्रेकडाउन मार्केट को देना पड़ेगा, या फिर ज्यादा बेहतर ये रहेगा कि कुछ टाइम स्पेंड करे मार्केट यहाँ पे फिर ब्रेकडाउन दे दे, वो भी ज्यादा बेहतर रहेगा। अगर सीधे सीधे ब्रेकडाउन दे रहा है <clears throat> और वॉल्यूम है तो हम एंट्री बनाएँगे, अगर वॉल्यूम नहीं है तो हम एंट्री नहीं बनाएँगे। फिर से समझो, अगर सीधे सीधे ब्रेकडाउन दे रहा है, वॉल्यूम है तो हम एंट्री बनाएँगे, अगर वॉल्यूम कम है तो हम अवॉइड करेंगे, एंट्री नहीं लेंगे, क्योंकि वो हमारे लिए एक तरह का ट्रैप हो सकता है। यहां तक चीजें क्लियर हो गई। अगर आपको मिलती है गैप अप ओपनिंग, फिर हम पूरा फोकस कर देंगे 17,125 पे कि मार्केट इसके ऊपर नीचे या इस लेवल पे गैप अप ओपनिंग दे रहा है, और वहाँ पे अगर सपोर्ट लेके ऊपर चलता है तो तब भी 17,200 हमारे लिए टारगेट रहेगा। अगर यहाँ से नीचे चलना शुरू होगा तो डे क्लोजिंग पहला टारगेट, इसका ब्रेकडाउन दे दिया तो डे लो दूसरा टारगेट। सिचुएशन क्लियर होगी। अगर ज्यादा बड़ी गैप अप ओपनिंग मिलती है अराउंड 17,200 के पास, इस सिचुएशन पे हम बाइंग को एकदम अवॉइड कर देंगे क्योंकि मोमेंटम काफी बड़ा मिल जाएगा, तो इसलिए बाइंग करना ज्यादा समझदारी नहीं होगी। अगर यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करे मार्केट और नेगेटिव मोमेंटम दिखाए तो आप सेलिंग अपॉर्चुनिटीज ले सकते हैं। टारगेट रहेगा 17,125, इसका ब्रेकडाउन आ गया डे क्लोजिंग, इसका भी ब्रेकडाउन आ गया तो डे लो आपका दूसरा टारगेट रहेगा। अगर मिलती है आपको गैप डाउन ओपनिंग, उस सिचुएशन पे हम ये देखेंगे गैप डाउन ओपनिंग कहां पे मिल रही है। अगर डे लो के आसपास मिल रही है और मार्केट इसका ब्रेकडाउन देके नीचे चलता है तब भी आपको सेलिंग अपॉर्चुनिटीज सीधे सीधे मिल जाएगी और 16,900 आपका टारगेट हो जाएगा। उससे पहले अगर एक हल्की सी रुकावट आई तो 16,950 पे आ सकती है, नहीं तो मार्केट इसे अचीव करने की कोशिश करेगा 16,900 को। लेकिन अगर मार्केट यहां पे सपोर्ट लेके ऊपर चलने लगा तो यहां से भी बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी। लॉजिक क्या रहेगा, एक तो मार्केट डे लो पे सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है और यहाँ पे आपका टारगेट रहेगा डे क्लोजिंग तक पहला टारगेट, ब्रेकआउट मिल गया तो 17,125 तक दूसरा टारगेट, इसका भी आपको ब्रेकआउट मिल गया तो 17,200 को मार्केट अचीव करने की कोशिश करेगा। यहां तक चीजें क्लियर हो। अगर ज्यादा बड़ी गैप डाउन ओपनिंग मिलती है तो यहां पे हमें यह देखना है कि प्राइस एक्शन क्या बन रहा है, हम प्राइस एक्शन को फॉलो करेंगे। अगर मार्केट गैप डाउन ओपनिंग देके सीधा ही नीचे गिरना शुरू हो गया तो हम सेल नहीं करेंगे, भले ही कितना भी बेहतरीन मोमेंटम मिल रहा हो। ऐसी सिचुएशन हमने कब देखी थी, टेंथ को एक बड़ी गैप डाउन ओपनिंग मिली थी और मार्केट फिर गिरना शुरू हो गया था। मैंने कहा था अवॉइड करना है, पहले प्राइस एक्शन बनने देना है, चलती ट्रेन में घुसने की कोशिश मत करना, नहीं तो नुकसान होगा। यहां तक समझ में आ गया। लेकिन अगर मार्केट यहां पे सपोर्ट लेके ऊपर चलने लगा, ऊपर का बाइंग का प्राइस एक्शन बन रहा है तो मार्केट गैप को फिल करने की कोशिश कर सकता है, तो आप ऊपर के टारगेट लेके चल सकते हैं। अब मैं आपको सीधा लेके चलता हूं पिवट पॉइंट की तरफ और यहां पे हम देखेंगे अगर nifty 50 में एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला, उस सिचुएशन पे जो पहला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 17,106 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिल गया, जो हमें दूसरा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 17,218 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिल गया, जो हमें तीसरा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है। तीसरा रेजिस्टेंस बताने से पहले मैं आपको बता दूं, यह आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है, ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट educational पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। जो यहाँ पे हमें तीसरा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 17,265 पे आपको यहाँ पे तीसरा रेजिस्टेंस देखने के लिए मिल रहा है। अगर nifty 50 में आपको देखने को मिला एक नेगेटिव मोमेंटम, इस सिचुएशन पे जो हमें पहला सपोर्ट नजर आ रहा है 17,008 पे नजर आ रहा है। मोटा मोटा आप समझेंगे 17,000 पे। अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिलता है, जो दूसरा सपोर्ट नजर आ रहा है 16,922 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकडाउन मिला, जो हमें तीसरा सपोर्ट नजर आ रहा है 16,848 पे आपको यहाँ पे तीसरा सपोर्ट देखने के लिए मिल रहा है। दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा एनालिसिस कैसे लग रहे हैं। नए हो चैनल पे सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कीजिएगा जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.